रात को सोने से पहले आपने यह तीन शब्द बोलने हैं और इस काम को आपने लगातार करना हैं कैसे करना है उसकी विधी मैं आपको बताऊंगा यह एक ऐसा प्रियोग है जिसको अगर आपने सच्चे मन से कर लिया तो आपके पास इतना धन आएगा जिसकी आपने कभी कलपना भी नहीं की होगी क्योंकि आपके लिए हम जो उपाए लेकर आते हैं सात्विक उपाए और जोतिश शास्त्रों में ये उपाए इतने ज़्यादा पावर्फुल बताए गए हैं कि अगर इन्हें कोई भी मन से करेगा तो उसको कभी भी निराशा हाथ नहीं लगेगी आज का जो उपाए है ये खास तोर पर उन लोगों के लिए है जिनको अपने जिवन में धन की बहुत कमी रहती है बहुत हमारे सब्सक्राइबर हमसे पूछते हैं गुरु जी कोई ऐसा टोटका जिससे पैसा हमारे भग्या में आता रहे आज का ये उपाए उन लोगों के लिए है जिनहें धन की बहुत आशा रहती है पैसा पाना चाहते हैं धन धनवान बनना चाहते हैं तो इस उपाए को आप जरूर करें और माता रानी की कृपा से आपके जीवन में पैसे के संबंधित जो भी दिक्कत है फाइनेंशली कोई भी समस्या है इस उपाए को करने के साथ ही आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी और खास तोर पर हमारे वो फोलोवर जो हमसे पैसा, अमीर, धनवान, जल्दी से जल्दी अमीर कैसे बनें जो इन सब से रिलेकिड प्रशन पूछते हैं उनको आज का ये एपिसोड जरूर देखना चाहिए आज जो मैं आपको गुप्त तोटका बताने वाला हूँ, ये तोटका आपकी तरफ पैसे को अकरशित करेगा और धन आपकी तरफ आने लगेगा तो प्यारे बंधु जनों, शंकर भगवान को परणाम करते हुए, आज की एपिसोड को स्टार्ट करते हैं ओम त्रियंब कम्यजा महे सुबंधिम पुष्टी वर्धनम उरवारुकमिव बंधनान मृत्यूर मुक्षिय माम्रेतात बोलिये शंकर भगवाने की जय हर हर महा दे तो नमशकार, सुस्वागतम, आभार, मैं पंडित, नितिन शास्त्री, जोतिश मिराकल पर आप सभी भगतों का हारदिक स्वागत करता हूँ और उमीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, भगवान भोले नाथ की कृपा आप सभी के उपर बनी रहे हर एपिसोड में हम आपके लिए लेकर आते हैं कुछ खास और कुछ नई जानकारी अगर आप धनवान बनना चाहते हैं, अगर आप शोभग्य को पाना चाहते हैं, अगर आप अपने घर में बरकत बढ़ाना चाहते हैं, तो ये कारिय आपको जरूर करना होगा जैसा कि आप सभी भक्तों ने एपिसोड के टीजर में देखा है कि रात को सोने से पहले बोल दें, यह तीन शब्द जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी अब तीन शब्द कौन से हैं और किस तरह से आपने बोलने हैं, वो मैं अब आपको बताऊंगा यह काम आपने मंगलवार की रात से शुरू करना है मंगलवार की रात तरी को जिस समय आप सोने के लिए बिल्खुल रेडी हूँ सोने से ठीक पहले आपने अपने मुख से ओम लक्ष्मी कुबेर यह तीन शब्द बोलने हैं, ओम लक्ष्मी कुबेर एक बार ही बोलने हैं और उसके बाद आपने सो जाना है मंगलवार की रात से इस प्रियोग को शुरू करने के बाद लगातार आपने चालिस दिन तक इस प्रियोग को करना है पुरुष और इस्त्री, बच्चा, बड़ा या भुजूर्ग कोई भी इस प्रियोग को कर सकता है इस प्रियोग को करने पर सबसे बड़ा फाइदा जो आपको मिलेगा आपकी पैसे की हर प्रकार के परिशानी दूर हो जाएगी आपके भग्य में पैसा ही पैसा आना शुरू हो जाएगा लक्ष्मी जी की फुल कृपा आपके उपर होने लगेगी अगर आपके बनते हुए कारियों में बार बार रुकावत आती है तो इस उपाय को करने से आपका कोई भी कारिय नहीं बिगड़ेगा जिस काम में भी आप हाथ डालोगे उसी काम में आपको बहुत सफलता मिलेगी और आपके जीवन की सभी परिशानियों का अंत केवल एक इस उपाय से हो जाएगा इस उपाय को करते वक्त अपने मन में जितना जादा भगवान का ध्यान करेंगे जितना जादा प्रमात्मा का ध्यान करेंगे उतना ही अधिक असर इस उपाय को करने का आपको प्राप्थ होगा साथियों शास्त्रों में भी कहा गया है कि जब हम कोई उपाई करते हैं उस समय हमारे मन में आस्था और विश्वास का होना बेहत जरूरी है तो आज कई हैपिसोड आपको कैसा लगा है अपनी राय हमें जरूर भेजिएगा आज के लिए बस इतना ही अगले अपिसोड में आपसे मुलाकात होगी और किसी नए विशे के साथ अगर आज के अपिसोड से जुड़ा हुआ आपका वोई भी प्रश्ण है तो आप अपना वह प्रश्ण कमेंट बोक्स में या फिर इमेल आइडी पर हमसे पूछ सकते हैं अगर आज के अपिसोड आपको पसंद आया है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर करेंगे आप सभी भक्त हसते रहें मुस्कुराते रहें और अगले एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी जय माता की